करंट अफेयर्स मतलब mjt education.
नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। साथियों, भारत में Air Train चलने वाली है। बहुत सारी ट्रेनें आपने सुनी, मेट्रो सुनी, अब Air Train की बारी है। Air Train होती क्या है, किस प्रकार से चलेगी, क्या हवा में दौड़ेगी, कैसे ये चलेगी, इसको हम लोग जानेंगे। कब तक चलना शुरू हो जाएगी ये भी बात करेंगे। 2000 करोड़ की लागत से बनाया जा रहा है, लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये फ्री में रहने वाली है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। आप इसका प्रोसेस समझेंगे तो आने वाले दिनों में हो सकता है आम पब्लिक के लिए भी चलाई जाए, तो उसमें भी ये यूजफुल होगा जानकारी आपके लिए। तो आप यहाँ पर आर्टिकल देख पाओगे, आज का ही है। तो यहाँ पर दिल्ली एयरपोर्ट ने ये कहा है कि इंडिया की पहली Air Train जो है ये कनेक्ट करेगी टर्मिनल 1 से टर्मिनल 2 को और टर्मिनल 3 को। एक्चुअली में ये दिल्ली एयरपोर्ट पर चलाया जा रहा है, सभी लोगों के लिए नहीं होगी, ये उनके लिए होगी जो दिल्ली एयरपोर्ट पर जाएंगे सफर करने, यानी दिल्ली एयरपोर्ट की कोई फ्लाइट लेनी है वगैरह, तब आप इसका यूज कर पाएंगे, क्योंकि दिल्ली एयरपोर्ट पर ये सबसे पहले शुरू होगी। तो उसके बारे में हम लोग समझेंगे। लेकिन एक जरूरी सूचना, आज देखो दोस्तों आखिरी दिन है, ये तीन सौ इक्यावन रुपए अब कर दिया गया है। अभी ये तीन सौ पंचानवे रुपए था सुबह तक, लेकिन अभी 351 कर दिया गया है रात्रि 12 बजे तक के लिए। तो केवल और केवल आज 30 सितंबर लास्ट दिन है टेक्स्ट बुक पास प्रो को इतने कम में पाने का, नहीं तो आज के बाद से ये 699 से हो जाएगा। और टेक्स्ट बुक लगातार प्राइजेस अपना हाइक कर रहा है, तो 351 में आपको अब दोबारा से तो नहीं मिलने वाला है। MJT कूपन कोड यूज करोगे तो आप इस पर डिस्काउंट प्राप्त कर पाओगे, मतलब ये चीजें आप 351 में प्राप्त कर पाओगे। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप जाकर टेक्स्ट बुक पास प्रो लीजिए। टेक्स्ट बुक पास प्रो की खास बात यह है कि आप इंडिया की किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, सबके mock test with previous year के क्वेश्चन पेपर के साथ मिल जाएंगे। और तो और लाखों स्टूडेंट इसमें एग्जाम देते हैं, मॉक टेस्ट देते हैं, तो उनमें आपको एक बेहतरीन कंपटीशन का माहौल मिल पाएगा और आपको अपनी बेहतर रैंक पता लग पाएगी। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है और कमेंट बॉक्स में भी मैंने पिन कर दिया है, आप जाकर इसका उपयोग कर सकते हैं। आते हैं दिल्ली एयरपोर्ट पर। अगर आप मैप में देखोगे, दिल्ली एयरपोर्ट का अगर स्ट्रक्चर देखोगे तो यहाँ पर ना टर्मिनल 1 जो है ये यहाँ पर है, टर्मिनल 1 यहाँ पर है और टर्मिनल 2 और टर्मिनल 3 देखिए यहाँ पर है। तो ये जो इसके बीच का ये गैप है ना, ये लगभग 7 से 8 किलोमीटर का है। अब यहाँ पर बात यही की जा रही है कि जब टर्मिनल 1 से लेकर के जब टर्मिनल 2 या 3 पर जाना होता है तब लोगों को प्रॉब्लम होती है। लोग जो है डीटीसी की बस पकड़ करके आते हैं, बहुत लेट हो जाता है और कई कई बार फ्लाइट मिस हो जाती है। जिनको पता नहीं रहता है कि उनका टर्मिनल 1 पर है या टर्मिनल 2 पर है, जो पहली बार सफर कर रहे होते हैं या अचानक से चेंज होता है चीजें, तो वो कंफ्यूज रहते हैं। तो ऐसे में उनकी फ्लाइट छूटने का डर रहता है और बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, उतना आसानी से नहीं पहुंच पाते हैं। तो अभी ये जो Air Train चलाने की बातचीत चल रही है ना, इसमें यही कहा जा रहा है कि टर्मिनल वन को टर्मिनल टू और थ्री से जोड़ने के लिए ये ट्रेन चलाई जाएगी। और ये ट्रेन कुछ इस प्रकार से होगी, मतलब मेट्रो जैसे चलती है वो ट्रेन पटरियों पर चलती है मेट्रो भी, लेकिन ये पटरियों पर नहीं चलेगी, ये कुछ इस प्रकार से रहेगी। अगर आप लंदन वगैरह में या जर्मनी में देखे होगे जो चलती है ट्रेनें, तो वो उल्टी ट्रेनें चलती हैं। उल्टी भी आपने देखा होगा कि ये कुछ इस प्रकार से स्ट्रक्चर ये अपोजिट साइड में रहता है और ऊपर से चलती रहती है, है ना, कुछ इस प्रकार से ये भी रहेगा। तो इसमें पटरियां नहीं रहेंगी, ये एक सिंगल लेन पर, पर ये चिपकी रहती है पूरा, इसी हिसाब से चलती है ये। तो ये जो दिख रहा है ये डबल लाइन, तो ये डबल लाइन मतलब कि डबल ट्रेन के लिए है, ये एक पर एक ही चलती है। तो कुछ इस प्रकार से होगी और इसीलिए इसे स्काई ट्रेन या Air Train कहा जाता है। तो ये यात्रियों को एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाने के लिए होगी और जो डीटीसी की बस यूज होती थी उसकी जगह ये यूज होगी। अच्छा, बहुत लोग कंफ्यूज हो रहे थे कि जो ये बस जहां पर जैसे जब फ्लाइट से आप उतरते हो तो वहां पर जगह जगह बसेस खड़ी रहती हैं जो ले जाकर के आपको टर्मिनल तक पहुंचाती हैं या एयरपोर्ट तक पहुंचाती हैं। तो लोग सोच रहे थे क्या ये वाली बस चेंज हो रही है, डीटीसी बस ये वाली नहीं लेनी पड़ेगी। नहीं, ये नहीं है, ये तो इंडिगो की बस होती है। ये तो यात्रियों को उतार करके उनके मतलब कि एयरपोर्ट तक पहुंचाने के लिए काम करती हैं, काम में आती हैं। ये रहेगी ऐसे ही। यहाँ पर बात ये हो रही है कि जो टर्मिनल वन से लेकर के टर्मिनल टू तक जब जाना होता है ना, तो ये बीच का काफी लंबी दूरी पर है। ये टर्मिनल टू टर्मिनल थ्री जो है ये तो पास पास में ही है, लेकिन टर्मिनल वन से दूरी काफी लंबी है। तो इस पर कवर करने के लिए यहाँ पर ये चलाई जाएगी बीच में। अब इसमें चार स्टेशन बनाए जाएंगे, एक टर्मिनल वन होगा, दूसरा आपका इधर होगा, इधर एरो सिटी करके है, इसके बाद यहाँ पर आएगा तो न्यू कस्टम्स हाउस करके एक स्टेशन बनेगा और फिर एक स्टेशन यहाँ पर बनेगा जो टर्मिनल वन, टर्मिनल टू और टर्मिनल थ्री को कवर करेगा। तो शुरुआत में अभी चार स्टेशन बनाए जाएंगे, आगे चल करके बातचीत ये भी चल रही है कि हो सकता है छह बनाए जाएं, लेकिन अभी ये इतना ही रहेगा। अच्छा, शुरुआत में सरकार ने यह भी कहा है अगर बनाना तो पैसे मत लेना दोस्त, क्योंकि होता क्या है कि जब जब भी कोई नया डेवलपमेंट करना होता है ना तो एयरपोर्ट वाले उसका चार्ज जोड़ लेते हैं अपने मन से कि हाँ भाई हम ये बना रहे हैं, हम मेट्रो बना रहे हैं, हम कुछ भी बना रहे हैं, डेवलपमेंट करके डेवलपमेंट चार्ज इसमें ऐड करते जाते हैं। तो इसलिए सरकार ने यह भी कहा कि अगर कुछ भी जोड़ना बनाना आप अपने मन से बनाओ, पहले शुरुआत में पैसा मत जोड़ना अभी के लिए, नहीं तो पता लगे कर दो कि चलो पाँच सात सात साल में बनाएंगे, सात साल तक पैसा वसूलते रहो, उसके बाद प्रोजेक्ट ठंडे बस्तर में चला जाए, कुछ भी हो जाए क्या पता। फिलहाल इसको D A D I A L यानी कि Delhi International Airport Limited के द्वारा बनाया जाएगा और इसके लिए ये जल्द ही बिडिंग प्रक्रिया शुरू करेगा। बिडिंग प्रक्रिया इसी अक्टूबर या नवंबर मंथ में शुरू होगी और साल के एंड तक यानी कि दिसंबर आते आते बिडिंग प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी। मतलब पता चल जाएगा कि कौन बनाने जा रहा है, कौन सी कंपनी इसके टाई अप करके बनाएगी। और जब वो कंफर्म हो जाएगा तब एंड ऑफ 2027 तक यानी 2027 के अंत आते आते तक ये बन करके कंप्लीट हो जाएगी। बनाने की जरूरत क्यों पड़ रही है? क्योंकि दोस्तों देखो एयरपोर्ट पर ना लगातार ट्रैफिक्स बढ़ते जा रहे हैं।
दिल्ली एयरपोर्ट इंडिया के सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट्स में से एक है और अभी के टाइम पर अगर बात करें तो दिल्ली एयरपोर्ट पर सात करोड़ से अधिक लोग जो है हर साल उड़ान भर रहे हैं और कहा जा रहा है आगे आने वाले छह से आठ सालों में संख्या दोगुनी हो जाएगी। अब आप सोलो सोचो पंद्रह से सोलह करोड़ जब यात्री सफर करेंगे तब कैसे उनको मैनेज किया जा पाएगा। मतलब कि डीटीसी की बसें, एक तो वैसे दिल्ली में भीड़ रहती है, वो अगर एयरपोर्ट वालों को भी, और चूंकि एयरपोर्ट्स पर जो जा रहा है वो थोड़ा सा भाई प्रीमियम टाइप की सुविधाएं चाहता है, वो नहीं चाहता है जाकर के भीड़ भाड़ में धक्का मुक्की खाए, तो उनके लिए अगर थोड़ा प्रीमियम टाइप का अगर चीजें रहेगा तो वो एक प्रकार की इंडिया की छवि ही सुधारेगा। मतलब बहुत सारे विदेशी सैलानी भी आते हैं, बहुत सारे टूरिस्ट आते हैं, वो भी दिल्ली एयरपोर्ट पर ही लैंड करते हैं ज़्यादातर। तो ऐसे में कुछ ऐसा सिस्टम अगर बना दिया जाए जिससे उनको हैसल फ्री ट्रेवल करने में आसानी हो, तो कहीं ना कहीं वो इंडिया की छवि भी बनाएगा और थोड़ा सा सहूलियत भी हो जाएगा। तो अभी शुरुआत तो इसकी दिल्ली एयरपोर्ट पर की जा रही है, लेकिन आने वाले समय में हो सकता है और बाकी के जो एयरपोर्ट है, जैसे मुंबई एयरपोर्ट हुआ, बेंगलुरु एयरपोर्ट हुआ, जो बड़े बड़े हैं, खासकर जहाँ पर ज़्यादा भीड़ भाड़ होती है, वहां पर हो सकता है ये और भी आगे शुरू किया जाए दिल्ली एयरपोर्ट की शुरुआत के बाद से। लेकिन क्या ये सिटीज में चलनी चाहिए? तो मैं कहूँगा कि नहीं। अगर कोई मेट्रो सिटी है तो उसमें इसकी ज़रूरत नहीं है। जहाँ पर मेट्रो ऑलरेडी चल रही है, मेट्रो का स्ट्रक्चर बन गया है, तो उसमें ऐसा स्ट्रक्चर और लाने की कोई ज़रूरत, उतनी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ऑन रोड तो बहुत सारी चीज़ें चलती ही हैं और ऊपर मेट्रो चल रही है अगर, तो फिर इसकी ज़रूरत तो उतना सही नहीं लगता है। हालांकि इस पर आपकी क्या राय है आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हो सकता है आपकी राय अलग हो। अच्छा, भारत में पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है ये बहुत ज़्यादा आवश्यक है, खास करके इतने भीड़ भाड़ वाली जगह पे, क्योंकि पॉपुलेशन इंडिया की बहुत ज़्यादा है। अगर सबके पास पर्सनल कार हो जाएगी तो समझो वो एनवायरनमेंट को कितना ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगा, साथ ही साथ में ट्रैफिक में भी बहुत ज़्यादा टाइम लोगों का लॉस होगा। जैसे बेंगलुरु में आज के टाइम पर देखो लगभग सबके पास कार होती है और जैसे ही शाम को ऑफिस टाइम होता है छूटने का या सुबह में टाइम होता है तो इतना लंबा ट्रैफिक जाम लग जाता है, घंटों घंटों लोगों के वहीं पर बीत जाते हैं। कारण यही है, सबको अपनी कार लेनी है। मतलब आप सोचो अगर कोई एक बस है उसमें पचास लोग अगर बैठे हुए हैं तो पचास लोग में आप समझिए कि तीस गाड़ी का कम से कम वो काम कर रहे हैं, तीस गाड़ियां या बराबर एक बस। ऐसे ही अगर सिटीज वगैरह में मेट्रो चलती हैं या कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम चलता है तो उससे बहुत ज़्यादा फायदा होता है, ना सिर्फ आम पब्लिक की सहूलियत के लिए बल्कि एनवायरनमेंट के लिए भी फायदा होता है, क्योंकि अगर एक गाड़ी जाएगी तो वो कंपेरेटिवली कम उत्सर्जन करेगी बाकी गाड़ियों की अपेक्षा में। तो ये थी हमारी एनालिसिस। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करना, और अगर आप करंट अफेयर की तैयारी करना चाहते हैं हमसे तो आप संकल्प बैच ज्वाइन कर सकते हैं। करंट अफेयर और स्टैटिक जीके इसमें पढ़ाया जा रहा है। बैच स्टार्ट हो चुका है फ्रेश तरीके से। बारह महीने की इसमें ई बुक आपको दी जा रही है हिंदी और इंग्लिश बिल्कुल फ्री में डाउनलोडेबल फॉर्मेट में। और तो और टॉपिक वाइज वीडियोज आपको यहाँ पर मिल रही हैं, क्लासेस मिल रही हैं, पूरे साल भर का topic wise current affair. Bilingual ये क्लासेज होंगी हंड्रेड परसेंट हिंदी और इंग्लिश में।
बारह मंथ की ई बुक मिलेगी, तीस प्लस स्ट्रेटेजी के, और मंथ में एक बार आपका मॉक टेस्ट भी होगा, रैंडम मॉक टेस्ट जबरदस्त टाइप का, और वैलिडिटी आपकी लाइफ टाइम है। ऐसी वैलिडिटी, ऐसा कोर्स आपको कहीं नहीं मिलेगा। डिटेल कंटेंट के साथ वीडियो कोर्स है, पीडीएफ भी मिलेगा, मॉक टेस्ट भी मिलेगा। और कहां पर ये सारी चीजें मिलेंगी? mjt ऐप पर। mjt ऐप पर जाकर वीडियो कोर्स सेक्शन में जाकर मोस्ट पॉपुलर बैच में जाकर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। अभी के लिए अगर आप MJT twenty coupon code use करते हो तो आपको बीस परसेंट का डिस्काउंट भी दिया जा रहा है। मात्र चार सौ उन्यासी रुपए में, फोर सेवेंटी नाइन रेट में आप ये साल भर का बैच प्राप्त कर सकते हो अनलिमिटेड वैलिडिटी के साथ। थैंक यू सो मच, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।